आनंद दुबे जी ने सुप्रीम कोर्ट में जो ईवीएम पर बहस चल रही है, प्रशांत भूषण जिसको प्लीड कर रहे हैं, उसका जिक्र किया। उसमें कल बड़ी एक रोचक टिप्पणी मुझे न्यायमूर्ति की स्मरण में आ गई। सुशील जी, न्यायमूर्ति से उन्होंने कहा, प्रशांत भूषण जी ने, कि पूरे देश की अधिक बहुसंख्यक जनता ईवीएम के खिलाफ है। उनने कहा ये किसने बताया आपको? बोले एक सर्वे हुआ था। बोले मैं प्राइवेट सर्वे करा के आप धारणा बना लेंगे, ये बंद करिए सब। जज ने कहा मेरी उम्र साठ साल हो गई है प्रशांत भूषण जी, मैंने मतपत्र के जरिए चुनाव देखा है, इसलिए हमको ना बताइए। खैर चलिए, वो विषय अलग है। आज का विषय ये, और बिल्कुल तटस्थ भाव से, वो लोग हिपोक्रेट्स हैं जो कहते हैं मन से बहुत ज्यादा राम वाले हैं और भाजपा वालों से ज्यादा राम वाले हैं, लेकिन हम ये दिखावा नहीं करते। अगर दिखावा नहीं करने की आपकी प्रवृत्ति हर जगह एक सी रहती तो हम आपकी बात सही मान लेते। आप झूठ बोलते हैं, आप प्रपंच फैलाते हैं। आपने काशी में धरना दे दिया था सीओ काशी विश्वनाथ मंदिर के दफ्तर के बाहर, बोले ईंट से ईंट बजा देंगे। बोले क्यों? बोले फोटो लाओ राहुल गांधी का, डालेंगे नहीं हम लोग, भभूत लगाए। क्यों भाई? आप तो कहते हो हम तो किसी को दिखाते नहीं है। कोई पूछ पूछ लेता है आपसे कभी कि भाई होली दिवाली की कोई फोटो नहीं डाली तुमने, बोले नहीं हम अपने मन में मनाते हैं, दिखाते नहीं है। ठीक बात है, फिर वहां क्यों बवाल करते हो? नरेंद्र मोदी गए थे शिलान्यास में, शिलान्यास करने, इसका भूमि पूजन करने अयोध्या जी में मंदिर का। तो उस वक्त रामलला अभी जो गर्भगृह है वहां अस्थायी तौर पर विराजमान थे, तो वो साष्टांग दंडवत हुए प्रधानमंत्री। ये उनका स्वभाव है, वो भाजपा में नहीं होते, जहां भी होते वैसे ही बोल रहा था। जिसे वो गया गए तो उन्होंने गया को गया नहीं कहा, आज क्या कहा? गया जी। ये भारत का स्वभाव है, हम गंगा नहीं बोलते, गंगा जी बोलते हैं। ये हमारा स्वभाव है, ये सिखाना थोड़े ना पड़ेगा। अयोध्या जी बोलते हैं। तो राहुल जी गए, उसके बाद तब उज्जैन, उन्होंने कांग्रेस के नेताओं से कहा वैसी धोती लाओ जैसी मोदी पहने थे, वैसे ही सब मेरा गेटअप तैयार कराओ, चंदन नंदन त्रिपुंड त्रिपुंड सब व्यवस्थित वैसे ही करो, और वैसे ही लेटने का हम प्रैक्टिस करेंगे, फिर वैसे ही लेटेंगे। लेकिन लेटने की प्रैक्टिस तो इतनी सरल नहीं है ना, जोड़ जोड़ हिल जाता है।
क्यों करते हो कॉपी कैट वाला काम? आप तो कह रहे हो कि हम तो मन में करते हैं, हम तो निराकार वाले हैं, तो वहाँ क्या करने गए थे? आप इस प्रश्न का उत्तर देना ही होगा कि अयोध्या से आपकी अदावत क्या है। उर्दू में पूछ रहा हूँ अदावत शब्द ताकि समझ में आसानी से आ जाए। मैं अस्पृश्यता पूछूँगा तो कहेंगे अग्निहोत्री जी इतनी कठिन हिंदी बोलते कौन समझ पाएगा उनकी बात। आपकी अदावत क्या है हुजूर? अयोध्या से रामलला ने आपकी भैंस खोल ली क्या? नहीं ना। आप, मैं आध्यात्मिक व्यक्ति हूँ इसलिए कई बार बहक जाता हूँ, लेकिन विभीषण जब आया और शरणागत हुआ सुशील जी यतिमा, तो कहा प्रभु ने लक्ष्मण से कि जल लाओ समुद्र का, हाथ में लिया और जल से तिलक लगा दिया विभीषण के। तुलसी बाबा लिखते हैं कि जितना वैभव, संपन्नता, शक्ति, सामर्थ्य महादेव ने तमाम तपस्या के बाद रावण को दिया था, क्या बड़े जलसे में, उतना सकुचाते हुए रघुनाथ ने माथे पर उंगली रख, अंगूठा रख के दे दिया। बात ये नहीं, मैंने यह प्रसंग क्यों सुनाया? विभीषण ने कहा कि प्रभु अभी तो हमारा टेस्ट नहीं लिया आपने, अभी से क्यों, पहले परख लो भैया। राम ने कहा कि मेरा दर्शन अमोघ है, मेरा दर्शन हो गया तो कुछ ना कुछ तो पाओगे ही। इतना के बाद भी समझ नहीं है तो इसे ना समझो को प्रणाम नहीं, इसे ना समझो को प्रणाम। आप भाजपा से लड़ सकते हैं, नरेंद्र मोदी से लड़ सकते हैं, योगी आदित्यनाथ से लड़ सकते हैं, केशव प्रसाद मौर्य से लड़ सकते हैं, राम से नहीं लड़ सकते। नरसिंह राव जी ने एक बार मुझसे बात कही थी, उन्होंने कहा था कांग्रेस ने जब यह मूर्खता की कि वो राम से लड़ती दिखी तो कांग्रेस का पराभव तय हो गया था उसी दिन। अच्छा, मोदी जी जहाँ जहाँ जा चले जाएँगे आप वहाँ नहीं जाएँगे, वहाँ से बहिष्कार कर देंगे, तो मोदी जी तो भारत के हर प्रसिद्ध मंदिर में आते जाते हैं पूरी श्रद्धा भक्ति से। कांग्रेस के मित्रों को याद होगा, अभी वो केदारनाथ गए थे राहुल जी, तो वहाँ उत्तराखंड के कांग्रेस के अध्यक्ष ने बड़ी कोशिश की कि राहुल जी के चित्र इत्र ढंग से टीवी वीवी पे चल जाए, अखबार अखबार में फोटो छप जाए। क्या बोले भाई साहब भंडारे की भी एक फोटो है वो भी चल जाए। क्यों आप तो प्रदर्शन नहीं करते? वहाँ के लूडो खेल रहे थे नहीं ना?
फिर राम से ही ये मनोमालिन्य क्यों? आज का दृश्य मोदी का दृश्य तो नहीं था, बीजेपी का दृश्य तो नहीं था, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का तो दृश्य नहीं था। कितना अद्भुत दृश्य था रामलला के विग्रह पर surya tilak. नावेद भाई, अगर इसको राहुल जी अपने Twitter हैंडल से डाल देते, अखिलेश जी डाल देते, ममता जी डाल देती, लालू जी डाल देते, तो मान बढ़ता कि नहीं बढ़ता? रामलला का मान अपमान हो ही नहीं सकता, आपका अपमान हो जाता है। और आखिरी बात कहूंगा कि कई बार लोग ये भी कहते हैं कि अमिताभ जी मुद्दों की बात नहीं हो रही चुनाव में, महंगाई की, अरहर की दाल की, चावल की, साबुन की। अच्छा जी, लालू जी तो मुद्दों की बात करते हैं। उन्होंने चुनाव में क्या कहा था नावेद बाबू? नरेंद्र मोदी हिंदू नहीं है, अपनी माताजी के मरने पर बाल नहीं छिलाया। ये मुद्दा था चुनाव का, ये चुनाव का मुद्दा था। आप करो तो लीला, ये नहीं चलेगा ना। वो दौर बीत गया, वो दिन हवा हुए। एक शेर था, आनंद दुबे बहुत शेर को मैं वो रखते हैं ध्यान, वो दिन हवा हुए जब पसीना गुलाब था। आप पूरी हमारे यहां फर्रुखाबाद में, uttar pradesh में बाइना भेजा जाता है सुशील पांडे जी, तो खाली प्लेट नहीं, जैसे बाइना आपने हमारे घर भेजा तो हम खाली प्लेट नहीं भेजेंगे, उसमें कुछ रख के भेजा जाता है, ना हो तो गुड़ी रखे। तो आप पूड़ी और बूरा भेजोगे तो उस पर गुना रख के वापस भेजेगी भाजपा। उधर से बीत गया। आप मोदी से लड़िए, भाजपा से लड़िए, किसी को आपत्ति नहीं। यह लोकतंत्र का उत्सव है, ये लड़ाई झगड़ा भी लोकतंत्र का ही हिस्सा है। लेकिन राम को आक्षेपित करने का दुस्साहस मत करिए। आपने कहा रामनवमी की शुभकामनाएं, लिखा है सबने अपने Twitter पर, इतना भारत तो बदल गया, लेकिन चित्र नहीं लगाया। फिर लोग कहते हैं कि भाई क्या बदला? तो आखिरी बात कहूं, आज टीएमसी ने बंगाल में राम जी की शोभा यात्रा निकाली, यतीमा, और कितना बदलाव चाहते हो भैया इतनी जल्दी? अब तो यह हो सकता है कि गंगा गंगा सागर से Uttarakhand की ओर निकल पड़े, यही बदलाव बचा, बाकी तो हो ही गया। नहीं, दीदी के राज में पिछली बार गोली चली थी, बम चले थे इसी रामनवमी पर। आज मैं देख रहा था टीएमसी के लोग राम राम करते हुए शोभा यात्रा निकाल रहे थे। ये बदलाव अच्छा है क्योंकि राम सबके हैं और सब राम के हैं, इस तत्व को समझिए। धन्यवाद।